नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कार्पिन लोशन के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिन तक इसको इस्तेमाल करना चाहिए, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, कार्पिन लोशन आता है डेज कंपनी का और इसका जो एमआरपी है वो है संतावन रुपये, यानी कि 57 इसका एमआरपी होता है। और इसमें दो बॉटल होती हैं जो कि 25-25 एमएल की होती हैं। तो पहले मैं बॉटल खोल के दिखा देता हूं आपको और फिर इसके फ़ायदों के बारे में मैं भी बताऊंगा, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें एक नंबर और दो नंबर नाम की बॉटल है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इसके जो फ़ायदे क्या है, किस काम में इसको इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसका उपयोग सेहुआ की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, सेहुआ वो प्रॉब्लम होती है जो कि शरीर में कहीं-कहीं पर भूरे कलर के दाग हो जाते हैं जो कि देखने में बहुत ही बेकार लगते हैं और अगर उसका टाइम पर इलाज ना किया जाए तो वो वो पूरे शरीर में फैलकर पूरे शरीर में हो जाएगा, ठीक है। तो उसका टाइम पर इलाज करना बहुत ही ज़रूरी होता है। जैसा कि आप इस पे देख सकते हैं सेहुला के लिए, और इसका उपयोग सेहुआन, चटाक, शोभी, सोभियाम, थेम्बल, चुनंगू, चिम्बू, क्रोलिया, बोगाचरम, छुली, छो जैसे प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए भी किया जाता है, या फिर इसी के ये सारे नाम हो सकते हैं, ठीक है। तो इसमें एक नंबर और दो नंबर है और इसके कॉम्पोजिशन जो है देख सकते हैं आप पॉज करके। और <clears throat> चलिए अब जान लेते हैं कि इसको इस्तेमाल कैसे करना होता है। दोस्तों, सबसे पहले क्या करना है कि आपने एक कॉटन ले लेनी है, बिल्कुल साफ़ सुथरी होनी चाहिए, और उसको क्या करना है कि एक नंबर में भिगो लेना है और जहाँ पर आपको सेहुआ है, जहाँ पर सफ़ेद दाग है, सफ़ेद दाग नहीं दोस्तों, सफ़ेद दाग जो होते हैं वो अलग होते हैं और जो सेहुआ होते हैं वो अलग होते हैं। सेहुआ आपको मैंने बताया है कि जो भूरे कलर के दाग होते हैं, हल्के हल्के वाइट कलर हो जाता है, स्किन ऊपर की निकल जाती है जो ब्लैक होती है स्किन, और नीचे का भूरापन निकल आता है, उसे सेहुआ कहते हैं। आप सभी लोग जानते भी होंगे। और <clears throat> तो क्या करना है कि पहले नंबर में आपने रुई को भिगो लेना है और जहाँ पर सेहुआ है वहाँ पर इसको अच्छे से लगा लेना है। लगाने के बाद दोस्तों आपने दो मिनट इंतज़ार करना है। जब ये सूख जाता है पहले नंबर वाला लोशन, ठीक है, फिर आपने दो नंबर को लगाना है ऊपर से, उसी प्रकार से रुई में भिगो कर, लेकिन दूसरी रुई लेनी है आपने, एक नंबर वाली फेंक देनी है, ठीक है।
दो नंबर में जब आप भिगोना है आपने तो नई रुई चाहिए आपको, ठीक है? उसी रुई को इसमें नहीं डालना, ठीक है? अगर ऐसा होता तो दोस्तों इसको एक साथ भी कर सकती थी कंपनी, लेकिन उसमें कुछ कारण हो सकता है तो आपने अलग अलग रुई का इस्तेमाल करना है, ठीक है? इसको लगाने के दो मिनट बाद, सूखने के बाद फिर आपने दो नंबर को उस जगह पे लगाना है। दोस्तों लगातार आप इसका इस्तेमाल कीजिएगा, आपको आठ दस दिन में ही इसका रिज़ल्ट दिख जाता है, फिर भी आप इसे लगातार इस्तेमाल कीजिएगा 10 से 12 दिन तक। जैसा कि आप देख रहे हैं इस पर लिखा हुआ है 10 से 12 दिन तक इसका व्यवहार कीजिए, ठीक है। तो अगर आपको भी सेहुआ की प्रॉब्लम है, सेहुला की प्रॉब्लम है, तो आप इस कार्पिन लोशन को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेना, क्योंकि हो सकता है आपकी पहले से कोई दवाइयाँ चल रही हों, और फिर भी जब भी इस्तेमाल करें डॉक्टर की सलाह के साथ में ही इस्तेमाल करें, क्योंकि इसके कुछ नुकसान हो सकते हैं। जैसे कि इसको लगाने से आपको जलन हो सकती है या फिर रेडनेस हो सकती है, लाल दाने निकल सकते हैं, या फिर बहुत ज़्यादा खुजली भी हो सकती है। अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम आपको पहले दिन से लगती है तो आप इसे बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। तो 10 से 12 दिन आपने इसका लगातार इस्तेमाल करना है, और अगर फिर कुछ दिन बाद आप छोड़ के फिर से 10-12 दिन तक इस्तेमाल, जैसे कि एक एक हफ़्ता बंद करके आप फिर 10-12 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या हुआ कि आपकी जो सुहुआ की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।